देश को अजाद हुए 70 साल हो चुगे हैं लेगिन अब तक ये लोग पानी और बिजली के लिए तरस रहे हैं तहसील तिर्याथ गाउं के बढ़ते तापमान के साथ लगातार गेसे जलिस्तर से लोग प्राहिमाम कर रहे हैं लोग तहसील मुख्याले में गए और प्रशासन के सामने एक बहुत बड़ा विशे रखा है कि अगर हम बाथरूम बनाते हैं तो पानी कहां से लाया जाए तिर्याथ इन दिनों बिझली पानी जैसी बुनियादी सुविदाओं से जूज रहा है गर्मी के मौसम में गाउं में बिझली पानी के लिए हाहाकार मचा हुआ है गाउं में बहुत कम बिजली दी जा रही है जिससे गाउं में बिजली पानी की भारी समस्या बनी हुई है पिर्याद से अनिल गग्याल की रिपोर्ट जिसरत से आप देख सकते हैं कि आज तसील त्रियाठ में एक स्वश्वारत अव्यान को लेकर जो मोहिम चलाई गी टाइलेट फैसलिटी की हर एक जगा पर टाइलेट फैसलिटी जो है हर गाउं में हर गरगर में होनी चाहिए उसी विशे को लेकर आज लोग जो है एक तसील हड़कॉर्टर त्रियाड में पहुँचे यहाँ पर एड्मिस्टेशन का ना होना और उसके बाद यह सोशल मेडिया के तहट डिस्टी साफ से रिक्वेस्ट करना चाहते है कि अगर हमारे बातरूम हम बनाएंगे उससे पहले हमें यह बाटर फैसलिटी है पानी की परिशानी उससे तो दूर किया जाए जिससे हम बातरूम को फंक्शन कर सकें कि आईएए हम इनी के बीच में चलते हैं और इनसे जानते है कि इनके आम लोग हैं ये एक समाज में जो पिछडे हुए लोग होते हैं सतर साल होगे हैं देश को अज़ाद हुए आज सतर साल के बाद भी ये इन लोगों के गर में ना ये नन-इलक्ट्रीफएड हैं जो इन पारा एक ऐसा गाउं है, द्रोटी, चुड़ोई, लालुखेतर, पींगा गाला, जो साथ में तीन-चार गाउं लगते हैं, त्रियाठ के साथ, तसीर त्रियाठ में पढ़ते हैं, सभी गाउं, लेकन अभी तक हमारे लोगों के उपर बोही संताली है, जैसे संताली में लोग टाइलेट बढ़ाओ, टाइलेट थो हम बढ़ा देंगे, लेकन उसको इस्तामाल पानी के विनासर कैसे कर सकते हैं, मैं पूछना जाता हूं, हमारे लोगों की जल्दी से जल्दी जै पानी दी है, पानी और बिजली डिवान जो है, जै पूरी की आए, तो मैं जही ही रुक के कहीं लाइट ने छांजिकना हो, अब बढ़ाओ, तभी जहां तर्याठ में जाना बढ़ता है, जहां रेंफ्राइस के दोर है, जहां कि लाइट जै कोई फैसलिट नहीं है, हाँ जै कि लाइट जहां से जल्दी से जल्दी हो सके तो मैं गरिव लोगों के इसकी वाज को थोड़ा मदेनेजे रखते होगे धोड़ा कोशिव करना कि ताहां कि हमारे लोगों की समस्यों को सभी नान आगे लाएज़ए